हेलो स्टूडेंट्स, अभी तक आप लोगों ने सिंगली की सिंगली Reinforced बीम का डब्ल्यूएसएम से मतलब वर्किंग स्ट्रेस मेथड से डिज़ाइन करना, स्ट्रेसेस निकालना, मतलब पूरा एनालिसिस सीख लिया है। तो सिंगली का पार्ट जितना था वो अब ख़त्म हो गया है। अब आप लोगों को doubly Reinforced बीम का एनालिसिस सीखना है वर्किंग स्ट्रेस मेथड से ही। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि doubly Reinforced बीम क्या होता है। तो एक ऐसा आरसीसी बीम जिसमें स्टील रेनफोर्समेंट टेंसाइल जोन के साथ साथ कंप्रेसिव जोन में भी दिया जाता है, ऐसे रेन, ऐसे Reinforced बीम को हम लोग doubly Reinforced बीम बोलते हैं। इसकी नेसेसिटी क्यों होती है ये हम लोग जानते हैं। तो देखिए, अभी आप लोग सिंगली सीख चुके हैं तो आप लोगों को इतना तो पता ही चल गया होगा कि सिंगली Reinforced बीम का अपना एक लिमिट होता है मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने का, ठीक है। तो अगर लोडिंग के थ्रू जनरेट जो मोमेंट जनरेट होता है वो moment of resistance generated through singly Reinforced beam से कम है तब तो ठीक है, हम सिंगली डिज़ाइन कर सकते हैं, या फिर बराबर है तब तक भी हम सिंगली डिज़ाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए सिंगली Reinforced बीम से के through generate moment of resistance से ज़्यादा मोमेंट लोडिंग की वजह से जनरेट होगा, तब हम सिंगली Reinforced बीम को नहीं, नहीं अडॉप्ट कर पाएँगे। तो हमें doubly Reinforced बीम को लेना पड़ेगा डिज़ाइनिंग में, ठीक। तो पहला तो रिक्वायरमेंट यही है कि जो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस अगर सिंगली के थ्रू जो maximum moment of resistance generate हो रहा है उससे भी ज़्यादा है एक्सटर्नल मोमेंट, तो हमें जो है doubly का यूज़ करना पड़ता है। इसके अलावा सेकंड रीज़न ये भी है doubly Reinforced बीम को अडॉप्ट करने का। मान लीजिए हमारा सेक्शन जहाँ पर अवेलेबल है, जहाँ पर हमें बीम डिज़ाइन करनी है, वहाँ पर जो बीम का जो साइज़ है, बी इंटू डी जो साइज़ है वो रिस्ट्रिक्टेड है। कोई भी रीज़न हो सकता है, हो सकता है अवेलेबल स्पेस, हेडरूम में अवेलेबल स्पेस का मतलब होता है बीम की डेप्थ को हटा दें, फिर जितना फ्री स्पेस अवेलेबल होता है वो वो हेडरूम होता है। तो हेडरूम अगर सपोज़ हमें ज़्यादा चाहिए तो भी हमें बीम की डेप्थ वगैरह कम करनी, कम ही रखनी होती है। इसके अलावा आर्किटेक्चरल या स्पेस का कंसिडरेशन जहाँ पर होता है, अगर कुछ ऐसे रीजंस हैं की वजह से बीम का साइज़ जो है वो रिस्ट्रिक्टेड है, तो उस जहाँ पर बीम का साइज़ रिस्ट्रिक्ट हो जाएगा तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस बढ़ाने के लिए आपको ये भी पता है कि मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस बढ़ता कैसे है सिंगली में। या तो हम कंप्रेसिव साइड का बी और बी को बढ़ा दें, एन को बढ़ा दें, बी और डी बढ़ेगा तो एन ऑब्वियसली बढ़ेगा, ए एस टी बढ़ेगा तो भी मतलब बी और एन और ए एस टी अगर ये हम बढ़ाएंगे तो हमारा जो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस है वो बढ़ता है। ये आपको सिंगली में समझ में आया। लेकिन मान लीजिए कुछ ऐसा रिक्वायरमेंट है जिसकी वजह से आ, हम लोग आ, मतलब रिस्ट्रिक्ट रख रहे हैं, बी और एन को रिस्ट्रिक्ट रख रहे हैं, तो ए एस टी अपने आप ही रिस्ट्रिक्ट हो जाता है, क्योंकि ए एस टी अभी तो नहीं, अभी आपको ये सब चीज़ें नहीं बताई, लेकिन ए एस टी का भी अपना एक मिनिमम और मैक्सिमम क्राइटेरिया होता है जो कि आप लोग सीखेंगे आगे। तो उस क्राइटेरिया के हिसाब से भी ए एस टी भी रिस्ट्रिक्ट हो जाती है। तो अगर ऐसी सिचुएशंस हैं तो वहाँ पर भी हम अगर उस उस रिस्ट्रिक्टेड एरिया के through generate moment of resistance, singly के थ्रू मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस जितना एक्सटर्नल मोमेंट की वजह से मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस डेवलप हो रहा है, अगर उतना हो जा रहा है डेवलप तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम सिंगली ही डिज़ाइन करेंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो रहा है कि जितना हमें मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस चाहिए उतना नहीं जनरेट हो पा रहा है, तो फिर हमें तो फिर हमें doubly का यूज़ करना पड़ता है उस जगह पर। दो दो रीज़न्स ये हुए। थर्ड रीज़न ये है कि जहाँ पर रिवर्सल ऑफ लोड्स होता है, जैसे कि या फिर दोनों फेजेस में आ, दोनों फेजेस में टेंसाइल फोर्सेस जनरेट हो रहे हों, जैसे कि फिक्स्ड बीम में आपने देखा, जब आपको फिक्स्ड बीम मैंने बताया और कंटिन्यूअस बीम मैंने बताया, तो वहाँ पर देखिए इंड पर इंड पर कभी पॉजिटिव मोमेंट आता है, कभी निगेटिव मोमेंट आता है, डिपेंड करता है कि लोडिंग कैसी है और इंड कंडीशंस कैसी हैं। तो जब हमें ये हमें ये ऐसा पता होता है कि जो कंप्रेशन जोन हमने लिया हुआ है, जो सिंगली रेनफोर्स में जो कंप्रेशन जोन हमने लिया हुआ है, अब उस कंप्रेशन जोन में कभी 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 टेंसाइल फोर्स भी आ जाएगा, कभी टेंसाइल कंप्रेसिव फोर्स भी आ जाएगा। ऐसे कंडीशंस में भी हम doubly रेनफोर्स को डिज़ाइन करते हैं। अब अब एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि जब लोड जो है वो एसेंट्रिक लोडिंग होती है तब भी, ये चौथा रीज़न है कि जब एसेंट्रिक लोडिंग होती है बीम को ही कंसीडर करते हैं। इसके अलावा अगर सडन लैटरल लोडिंग या फिर कोई एक्सीडेंटल लोड लगने वाले हैं, उन केस में भी हम लोग doubly लेते हैं। इन सब में हम सिंगली इसलिए नहीं डिज़ाइन कर पाते क्योंकि देखिए जो भी लोडिंग आनी है, अगर आपको एकदम डेफिनेट पता है कि न्यूट्रल एक्सिस के एक साइड में कभी भी टेंसाइल फोर्सेस नहीं आने वाले हैं, तब तो ठीक है, आप वहाँ पर टेंसाइल मतलब रेनफोर्समेंट मत प्रोवाइड करिए। लेकिन अगर ऐसा हो जाता है कि आपको नहीं पता है कि टेंसाइल फोर्स न्यूट्रल एक्सिस के किस पार्ट में लग जाएगा, तो ऐसी सिचुएशंस में हमें दोनों साइड रेनफोर्समेंट देना पड़ता है, और जब दोनों साइड रेनफोर्समेंट दे दिया तो ऑब्वियसली वो doubly में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि कंक्रीट का टेंसाइल स्ट्रेंथ जो है वो बहुत कम होता है। नेक्स्ट कंडीशन है कि जब कंटिन्यूअस बीम हो या फिर स्लैब हो तो सपोर्ट्स के पास में हमें doubly रेनफोर्स सेक्शन देने पड़ते हैं। ये बात हमने पहले भी डिस्कस की थी थोड़ी सी कि जो कॉर्नर्स होते हैं, जो कॉलम के हेड होते हैं या जहाँ पर कंटिन्यूअस बीम में जहाँ पर जॉइंट्स होते हैं, उस जगह पर आप लोगों ने, जब मैंने आपको फिक्स्ड एंड कंटिन्यूअस बीम सिखाई है तो ये बात आप लोगों ने देखी है कि कभी पॉजिटिव आ जाता है जॉइंट पर, कभी निगेटिव आ जाता है। तो जब ऐसा है तो फिर न्यूट्रल एक्सिस के दोनों साइड में कभी कहीं भी आ सकता है। तो जब कंटिन्यूअस बीम हो या फिर फिक्स्ड बीम हो, ऐसी जगहों पर भी हम लोग बीम के उस पार्ट में सिंगली, सिंगली ना देकर doubly देते हैं। स्लैब में जब आप पढ़ेंगे ना तब आप लोग देखेंगे कि हम लोग कुछ रेनफोर्समेंट को ऐसे रहने देते हैं, टोटल रेनफोर्समेंट ऐसे, और कुछ रेनफोर्समेंट ना कॉर्नर के साइड में ऐसे बेंड किया जाता है। जब आप लोग यहाँ स्लैब मैं आप लोगों को बताऊंगी तब आप लोग कट करेंगे तो आपको सेक्शन कैसा दिखेगा, ऊपर भी रेनफोर्समेंट दिखेगी, नीचे भी रेनफोर्समेंट दिखेगी। जबकि यहाँ पर जब आप कट करेंगे तो आपका सेक्शन कैसे दिखेगा, सिर्फ नीचे रेनफोर्समेंट दिखेगी, न्यूट्रल एक्सिस हो जाएगी। तो इस जगह पर सिंगली की तरह डिज़ाइन होगा स्लैब और यहाँ पर कॉर्नर्स पे doubly की तरह डिज़ाइन होगा। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपके सामने <clears throat> तब आएंगी जब आप स्लैब वगैरह सीखेंगे। तो इतनी रिक्वायरमेंट थी जहाँ पर है वो लेना होता है, इतनी इतनी जगह पर doubly हमें लेना को बताया जाएगा कि doubly डिज़ाइन करना है या सिंगली डिज़ाइन करना है। लेकिन इसके बाद कुछ क्वेश्चंस आपके सामने ऐसे भी आएंगे जहाँ पर आप खुद ये बात डिसाइड करेंगे कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर सिचुएशन में doubly लेना इजी होगा, doubly की नेसेसिटी है या नहीं, या फिर सिर्फ सिंगली से ही काम चल जाएगा।
अब जिस तरह आप लोगों ने सिंगली के लिए modular ratio, moment of resistance, neutral axis, actual neutral axis, critical neutral axis और forces, compressive forces, tensile forces, ये सब कुछ निकालना सीखा था, उसके रूल्स देखे थे। अब उसी तरह आपको यही चीज़ doubly के लिए भी देखनी है। जो रूल्स रेगुलेशंस आपको सिंगली के लिए बताए गए थे वो सभी रूल्स रेगुलेशंस अभी doubly में भी एप्लीकेबल होंगे, लेकिन बस एक एक्स्ट्रा कैलकुलेशन में एक, एक जो रूल्स आपको बताए थे वो तो एज इट इज़ रहेंगे, लेकिन कैलकुलेशन जब आप करेंगे तब एक्स्ट्रा स्टील जो कंप्रेशन जोन में लगा हुआ है उसको भी कंसीडर करना होगा। लेकिन जो मेन जो पॉइंट्स हमने बताए थे कि न्यूट्रल एक्सिस के लिए ये ये ट्रिक यूज़ की जाती है, तो वो सब कुछ सेम रहेगा, वो कभी चेंज नहीं होता है। तो फर्स्ट जो चीज़ हमें देखनी है वो क्या है, मॉड्यूलर रेशियो। जो सिंगली में आपने सीखा वो सिर्फ ये फॉर्मूला था two eighty upon three into sigma C B C. तो अभी क्या होगा, टेंसाइल और कंप्रेसिव स्टील दोनों साइड है। देखिए न्यूट्रल एक्सिस हम लोग जो भी सीखते हैं वो सिंपली सपोर्टेड बीम को बेस मानकर सीखते हैं। तो अभी के केस में क्या होगा, ये सेक्शन होगा, ये न्यूट्रल एक्सिस होगी, जो नीचे जो जो टेंसाइल जोन नीचे है, कंप्रेसिव जोन ऊपर है। कंप्रेसिव साइड में जो स्टील होती है उसे हम लोग बोलते हैं कंप्रेशन स्टील, और टेंसाइल जो टेंसाइल साइड में जो स्टील होती है उसे हम लोग बोलते हैं टेंसाइल स्टील। ठीक है, तो अब यही टर्म्स जो हैं वो यूज़ किए जाएंगे। तो टेंसाइल स्टील के लिए जो मॉडुलर रेशियो है उसको हम लोग स्मॉल एम से इंडिकेट करते हैं, और इसके लिए फॉर्मूला अभी भी वही पुराना वाला रहेगा, two eighty upon three into sigma C B C. लेकिन कंप्रेशन जोन में जो स्टील है, यानी जो कंप्रेसिव स्टील है, उसके लिए जो मॉडुलर रेशियो है उसको हम लोग एम सी से इंडिकेट करते हैं, और उसका वैल्यू होता है 1.5 टाइम्स ऑफ एम, जो कि एम यही वाला एम है। ठीक है, तो यानी कंप्रेशन जोन में जो स्टील है उसके लिए जो मॉडुलर रेशियो यूज़ करना है वो 1.5 times of modular ratio of tensile steel होता है। एक और चीज़ कि परमिसिबल स्ट्रेसेस निकालने के लिए, तो permissible stresses in tensile steel के लिए जो टेबल नंबर 22 था, जो कि मैं ये देखिए ये IS code का ही है, और टेबल नंबर 22 में जो जो रूल्स रेगुलेशंस थे, देखिए ये सिग्मा एस टी के लिए था ये और ये, तो यही वैल्यूज़ हम लोग लेते थे। लेकिन जब बात आती है कंप्रेशन स्टील की, तो देखिए ये वाली लाइन आपको ध्यान देनी होगी, ये वाली लाइन जो पूरी लिखी हुई है ना, ये आपको ध्यान देनी होगी। और ये देखिए सिग्मा एस सी भी है, ये वैल्यू, ये दो चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब ये है क्या, तो देखिए मैंने इसको फिर से लिख दिया है यहाँ पे, अब देखते हैं ये क्या है। ये देखिए IS code में।
ये चीज़ कंप्रेसिव स्टील पे कंप्रेशन जोन में जो स्टील लगी हुई है उसमें जो कंप्रेसिव स्ट्रेस आ रहा है, अगर हमें उसको कैलकुलेट करना है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे। देखिए थोड़ा सा डायग्राम आपको एक बताना पड़ेगा। ये देखिए, ये एक ट्रायंगल वाला जो डायग्राम आप लोगों ने सीखा था ना, यहाँ पे सिग्मा सी बी सी, अब यहाँ पे कहीं पर स्टील लगा हुआ है, अगर सेक्शन ऐसा है ये स्टील लगा हुआ है, यहाँ पर नीचे स्टील भी ऐसे, यहाँ तो नहीं, यहाँ लगा होगा स्टील, ठीक है, ये स्टील लगा होगा, ये नहीं है कुछ भी, ये सही है स्टील, ये स्टील लगा होगा। तो ये जो कंप्रेशन साइड में जो स्टील है इसमें जो स्ट्रेस आएगा वो मान लीजिए सिग्मा सी डैश है, मतलब ये जो कंप्रेशन साइड का, जैसे ये जो है ये स्टील है कंप्रेशन साइड की, इस लेवल पे कंक्रीट जो है उस कंक्रीट में जो स्ट्रेस आ रहा है वो कितना है, सिग्मा सी डैश है। और एक्सट्रीम फाइबर में जो कंक्रीट है उसमें कितना स्ट्रेस आ रहा है, maximum sigma C B C आएगा, ठीक है। तो यानी सिग्मा सी डैश क्या है, जो कंप्रेशन स्टील है उसी, उसी सेक्शन पे जो, उसी सेक्शन पे जो कंक्रीट अवेलेबल, उसी लेवल पे जो कंक्रीट अवेलेबल है उस कंक्रीट पे लगने वाला कंप्रेशन, मैक्सिमम कंप्रेशन स्ट्रेस है sigma C dash. Sigma C dash की वैल्यू जो है वो हम लोग निकाल सकते हैं क्या, ट्रायंगल रूल से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें sigma C dash, sigma C B C पता है, हमें एन पता है और हमें कितनी डेप्थ तक कंप्रेसिव स्टील देनी है हमें ये भी पता है। तो ये जो, ये जो वैल्यू है ये हम ट्रायंगल रूल से निकाल सकते हैं। ये वैल्यू पता चल जाएगी, this value minus this value, मतलब कि एन माइनस डी डैश ये वैल्यू हो जाएगी, ये सिग्मा सी है, ये पूरा एन है, तो ये वैल्यू ट्रायंगल रूल से निकल आएगी। तो सिग्मा सी डैश क्या है, जिस, जिस लेवल पे कंप्रेशन स्टील लगा हुआ है उसी लेवल पे जो कंक्रीट है उस कंक्रीट पर, उस कंक्रीट पर जो स्ट्रेस आ रहा है वो सिग्मा सी डैश है। अब इसी, इसी सिग्मा सी डैश से हम लोग क्या करेंगे, कंप्रेशन स्टील पर लगने वाला कंप्रेशन, कंप्रेशन स्टील पर लगने वाला स्ट्रेस निकालेंगे। तो एक फॉर्मूला आप लोगों को आ, पता होगा, पता होगा क्या होगा कि m इक्वल टू क्या होता है, sigma S T upon sigma Sigma S T upon sigma C B C, ये फॉर्मूला होता है ना। तो अगर हमें, अगर हमें क्या पता है, हमें सिग्मा सी डैश की वैल्यू पता है, मतलब कम उसी लेवल पे कंक्रीट पे क्या स्ट्रेस है ये हमें पता है, तो हम उसी लेवल पे स्टील पे स्ट्रेस जो है वो निकाल सकते हैं। कैसे? This value equal to this value multiplied by modular ratio. अब एक चीज़ हमें ध्यान देनी है कि कंप्रेशन जोन में जो स्टील है उसके लिए मॉडुलर रेशियो क्या है, एम सी है। तो एम सी इक्वल टू, क्योंकि क्या था ये तो टेंसाइल जोन के लिए था ना, तो M C equal to sigma S C multiply divide by sigma C dash. तो सिग्मा सी डैश हम लोग ट्रायंगल रूल से निकाल लेंगे और सिग्मा एस सी अगर हमें पता करना है तो sigma S C equal to क्या हो जाएगा, M C multiplied by sigma C dash. Sigma C dash, ये देखिए यही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि compressive stress in steel in compression zone, मतलब sigma compressive stress in steel यानी sigma S C. Sigma S C हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे, by multiplying the stress in surrounding concrete by 1.5 M, यानी मतलब कि sigma S C equal to sigma C dash multiplied by M C. लेकिन ये वैल्यू सिग्मा एस सी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, चूँकि अभी हम लोग मैक्सिमम वैल्यूज़ के बारे में ही बातें कर रहे हैं इसलिए ये मैक्सिमम वैल्यू है। मान लीजिए किसी तरीके से यहाँ पर सिग्मा सी बी सी नहीं डेवलप हुआ, सिग्मा सी डेवलप हुआ, आप लोगों को पता है सी का वैल्यू ज़ीरो से लेकर maximum value sigma C B C तक जा सकती है। क्योंकि अभी हम लोग परमिसिबल स्ट्रेसेस के बारे में बात कर रहे हैं तो it means कि किसी भी स्टील बार में मैक्सिमम जो स्ट्रेस जनरेट हो सकता है वो सिग्मा एस सी जनरेट हो सकता है, लेकिन ये वैल्यू जो है ये मैक्सिमम वैल्यू है। तो अगर हम किसी इंस्टेंट ऑफ टाइम में किसी लोडिंग की वजह से निकालेंगे तो सिग्मा सी ट्रायंगल रूल से सिग्मा सी और सिग्मा सी डैश ये सारी वैल्यूज़ हम लोग कैलकुलेट करेंगे और sigma C dash multiplied by M C यानी sigma C dash multiplied by 1.5 multiplied by M ये करेंगे तो हमें कंप्रेशन स्टील पे लगने वाला स्ट्रेस हमें मिल जाएगा। और ये कंप्रेशन स्टील पे लगने वाला स्ट्रेस सिग्मा एस सी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और सिग्मा एस सी की वैल्यू देखिए कहाँ से मिलेगी, ये यहाँ से मिलेगी। टेबल नंबर 22 से सिग्मा एस सी की वैल्यू अलग-अलग स्टील के लिए यहाँ पर गिवन है। ठीक, तो इतना चीज़ आप लोगों को समझ।
मॉडुलर रेशियो और परमिसिबल चीज़ें डिस्कस हुई। नेक्स्ट जो चीज़ आप लोगों को सीखनी है वो क्या है, इक्विवेलेंट सेक्शन। इक्विवेलेंट सेक्शन हमें कैसे निकालना है। <clears throat> तो देखिए इक्विवेलेंट सेक्शन का एक डायग्राम बना हुआ है। जैसे सिंगली में बना हुआ था वैसे ही अब यहाँ पर doubly में बना, बनाया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर देखिए ये एक्चुअल सेक्शन है। ये क्या है, ये एक्चुअल सेक्शन है। इसमें है क्या चीज़, ये एक रेक्टेंगुलर सेक्शन है। इस रेक्टेंगुलर सेक्शन का विथ जो है वो क्या है, स्मॉल बी है। इसका टोटल डेप्थ जो है वो कैपिटल डी है। इसका इफेक्टिव डेप्थ जो है वो स्मॉल डी है। और यहाँ पर जो, जो रेनफोर्समेंट, जो टेंसाइल रेनफोर्समेंट है उसको हमने ए एस टी से रिप्रेजेंट किया है। और जो कंप्रेशन साइन में जो स्टील है उसको हमने ए एस सी से रिप्रेजेंट किया है। न्यूट्रल एक्सिस की डेप्थ जो है वो, अ, स्मॉल एन से इंडिकेट की गई है और इफेक्टिव डेप्थ जो है वो स्मॉल डी से इंडिकेट किया गया है। ये जो ए एस सी है वो एक्सट्रीम फाइबर से डी डैश डेप्थ पर लगा हुआ है और डी डैश जो है वो नोन वैल्यू है। अब अगर हमें इसका इक्विवेलेंट सेक्शन बनाना है तो ये दो तरीके से बन सकता है, इन टर्म्स ऑफ कंक्रीट और इन टर्म्स ऑफ स्टील, दो तरीके से बन सकता है। तो हमें इन टर्म्स ऑफ स्टील वाला जो केस है वो हम लोग बाद में सीखेंगे स्टील थ्योरी में, लेकिन अभी हम लोगों को कंक्रीट के टर्म्स में, हमने सिंगली में भी कंक्रीट के टर्म्स में चेंज किया था तो हमें इसे कंक्रीट के टर्म्स में चेंज करना होगा। अब जो चूँकि हम लोग इसको वर्किंग स्ट्रेस मेथड से सॉल्व कर रहे हैं तो वर्किंग स्ट्रेस के जितने एजम्पशंस हमने बताए थे वो सब कुछ यहाँ पर भी वैलिड होंगे और कुछ एजम्पशंस जो तुरंत ही एप्लीकेबल हैं वो मैं आप लोगों को फिर से बताती हूँ कि, अ, न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर अगर सिंपली सपोर्टेड है तो न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर कंप्रेशन जोन और न्यूट्रल एक्सिस के नीचे टेंसाइल जोन है और टेंसाइल जोन में जो टेंसाइल फोर्स आने वाला है वो पूरी तरह से टेंसाइल स्टील के थ्रू बियर किया जाएगा। कंक्रीट के थ्रू एक भी टेंसाइल, टेंसाइल स्ट्रेस बियर नहीं किया जाएगा। तो यानी न्यूट्रल एक्सिस के नीचे का जो टें-, जो कंक्रीट वाला जो पार्ट है हम उसको निग्लेक्ट मान लेते हैं। तो इसलिए मैंने क्या किया, देखिए न्यूट्रल एक्सिस के कोई नीचे कोई भी कंक्रीट वाला एरिया नहीं माना, हटा दिया उसको पूरी तरह से, क्रैक्ड मान लिया है। अब चूँकि हमें ये जो ए एस टी अवेलेबल है इसको हमें इसके करस्पॉन्डिंग कंक्रीट के एरिया में चेंज करना है, तो आप लोगों को एक फॉर्मूला पता होगा और वो, वो फॉर्मूला, अ, क्या होता है कि small M equal to Small m equal to area of concrete divide by area of steel, ये फॉर्मूला आप लोगों ने सीखा होगा। तो स्टील के करस्पॉन्डिंग, uh, मतलब अगर ए एस टी एरिया है, इसके करस्पॉन्डिंग अगर कंक्रीट का एरिया हमें निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे, area of concrete equal to M into A S T. तो देखिए हमने इस ए एस टी को पूरी तरह से एम इक्विवेलेंट कंक्रीट एरिया में रिप्रेजेंट कर दिया है और नीचे का पूरा कंक्रीट हटा दिया है और डेप्थ वही रहेगी। पहले भी न्यूट्रल एक्सिस से डी माइनस एन डेप्थ पे था और अभी भी ये section D minus N depth पर रहेगा। अब बात करते हैं न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर जो सेक्शन है उसमें। तो देखिए न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर जो सेक्शन है उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं पहले तो ये जान लेते हैं। ये बी इंटू एन ये कंक्रीट है और इसी कंक्रीट के बीच में ये देखिए ए एस सी जो है वो स्टील, अ, लगा हुआ है, ठीक है। तो हमें अब इ-, इस ए एस सी को रिप्लेस करना है इसको इसके करस्पॉन्डिंग कंक्रीट में। तो, अ, सिंपल है, M C, M C modular ratio multiplied by area of steel, जो हमने नीचे किया ए एस, ए एस टी को किससे रिप्लेस किया, एम इंटू ए एस टी से रिप्लेस किया। तो ऊपर मॉडुलर रेशियो है एम सी, तो एम सी इंटू ए एस, ठीक, ए एस सी। तो अब देखिए, अ, इस ए एस सी को तो हमने रिप्लेस कर दिया M C into A S C से, लेकिन अब ये जो अगर हमने ए एस सी पा, यहाँ से जो ए एस सी था इसको हटाया और ये एम इंटू ए एस सी लगाया, तो चूँकि दो प-, दो अलग-अलग जगह पे देखिए इधर इधर लगा हुआ है, तो मतलब M C into A S C by two इधर भी लग गया और इधर भी लग गया, ठीक है। लेकिन अब चूँकि ये ए एस सी जो यहाँ पर है इसको हटाया भी है हमने, तो हम लोग कैसे इस, इस चीज़ को कैसे लिखेंगे, तो देखिए पूरा कंप्रेसिव एरिया क्या हो गया, ये बी इंटू एन तो रहा ही, इससे हमने क्या किया, इससे हमने ए एस सी हटाया, इससे हमने ए एस सी हटाया और क्या एक्स्ट्रा लगाया, एम सी इंटू ये ए एस सी है, M C into A S C, ठीक है। मतलब कि पूरा कंप्रेसिव एरिया क्या हो गया, अब ए एस सी कॉमन ले लीजिए, ए एस सी कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, sorry M C minus one. तो देखिए ये कंप्रेशन, कंप्रेशन का कंक्रीट वाला पार्ट प्लस दिस वैल्यू. अब इसको दो पार्ट में देना है तो आधा एक साइड दे देंगे, आधा, आधा दूसरी साइड दे देंगे, वही काम देखिए यहाँ पर किया गया है। M C minus one into A S C by two इधर और M C minus one into A S C by two इधर साइड दे दिया गया है। और इसका लोकेशन अभी भी वही है, इसका सेंटर अभी भी डी डैश पर है और न्यूट्रल एक्सिस से जो इसकी डेप्थ होगी वो क्या हो जाएगी, एन माइनस डी डैश हो जाएगी। एन जो है वो एक्सट्रीम फाइबर से न्यूट्रल एक्सिस की डेप्थ है। ये जो, जो नीचे जो कंक्रीट का जो ब्लॉक है स्टील के करस्पॉन्डिंग वाला वो डी माइनस एन डेप्थ पर है।
तो ये इसका इक्विवेलेंट सेक्शन, इक्विवेलेंट सेक्शन जो है, वो है। अब देखते हैं कि हमने इस लिखे इक्विवेलेंट सेक्शन में तो इतना ही था। तो equivalent section in terms of concrete आपको फिगर में शो किया गया है, वो आपने जो भी देखा उसी में था। इसमें जो ए एस टी है, जो टेंसाइल जोन का जो स्टील है, उसको कंक्रीट के करस्पॉन्डिंग एरिया यानी M into A S T से रिप्लेस किया गया है। अच्छा, इसमें स्ट्रेस कितना लग रहा है इसके बारे में तो देखिए, ये जो स्टील है इसमें कितना स्ट्रेस लग रहा था, सिग्मा एस टी लग रहा था, सिग्मा एस टी लग रहा था। और चूँकि हमें इस स्ट्रेस को चेंज करना है, अब तो हमने स्टील का सेक्शन ले लिया, तो इस स्टील के सेक्शन पर कितना, आ, कितना आ, वो लगेगा, आ, कितना, कितना स्ट्रेस लगेगा वो हमें लिखना होता है। तो सीधी बात है कि आपको एक फॉर्मूला ध्यान होगा, M equal to sigma S T upon sigma, sigma S T upon sigma C, मतलब कंक्रीट में कितना लगेगा, तो सिग्मा सी लिख देते हैं इसको मान लीजिए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, sigma C equal to sigma S T by M. और देखिए यहाँ पर जो ये लगा हुआ है स्ट्रेस डायग्राम में वो कितना है, sigma S T by M. Triangle rule को अभी भी फॉलो करेगा, सिमिलर ट्रायंगल बनेंगे ऊपर नीचे, और ये एक्ट कहाँ पर करेगा, इसके सेंटर पे एक्ट करेगा। डी माइनस डी डैश, जो तो डी माइनस डी डैश वाली बात तो बाद में। और देखिए ये देखिए एक्सट्रीम फाइबर पे जो जो इसमें मैक्सिमम जो परमिसिबल स्ट्रेस होगा कंक्रीट में वो अभी भी क्या है, सिग्मा सी बी सी है। और ये जो डेप्थ है ये क्या है, ये एन है, ठीक। अब ये जो कंप्रेशन जोन में ये जो, जो स्टील था उसके करस्पॉन्डिंग जो कंक्रीट एरिया है उस पे लगने वाला जो स्ट्रेस है वो क्या है, सिग्मा सी डैश है, ठीक, ट्रायंगल रूल से फॉलो करता हुआ। अब ये जो सिग्मा सी डैश है और sigma S T by M है, इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, डी माइनस डी डैश हो जाएगा। और ये जो ऊपर जो sigma C B C zero से लेके सिग्मा सी बी सी तक जो इंक्रीज हुआ है, इसकी वजह से जो कंप्रेसिव फोर्स लगेगा वो एन बाई थ्री पे लगेगा, एक्सट्रीम फाइबर से एन बाई थ्री पे लगेगा। तो ये जो sigma S T by M है, इससे जो डिस्टेंस हो जाएगी इसकी वो क्या हो जाएगी, D minus N by three हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी। <clears throat> तो देखें और कोई चीज़ तो नहीं बची। तो इसमें टेंसाइल एरिया को पूरी तरह से एस टी को हमने रिप्लेस कर दिया एम।
इंटू लगने वाला जो स्ट्रेस है वो है sigma S T by M है। ये चीज़ हमने बता दी। अब कम पे आ जाते हैं। तो देखिए कंप्रेशन एरिया जो कि न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर है, जो सिर्फ कंक्रीट वाला एरिया है, वो क्या था पहले भी B N minus A S C था। ए एस सी मतलब area of steel in compression zone. अब ये जो ए एस सी है उस ए एस सी को हमने रिप्लेस किया किससे, M C into A S C से, मतलब कि स्टील को हटाकर उसकी जगह पर उसके करस्पॉन्डिंग कंक्रीट लगाया। चूँकि हम लोग कंपोजिट सेक्शन को एनालाइज नहीं कर सकते, इसलिए हमें उस कंपोजिट सेक्शन को उसको उसके करस्पॉन्डिंग इक्विवेलेंट सेक्शन में चेंज करना होता है। तो इस तरह जो टोटल देखिए ये, ये सिर्फ, ये, ये क्या था, सिर्फ इतना जो एरिया बचा था वो सिर्फ कंक्रीट था, और ये क्या है, इक्विवेलेंट कंक्रीट है। तो इन दोनों को प्लस कर देंगे तो हमें नेट कंप्रेशन एरिया मिल जाएगा। तो ये देखिए टोटल कंक्रीट है, ये इक्विवेलेंट कंक्रीट है। अब इसमें से ए एस सी कॉमन ले लिया, इतने पार्ट में से ए एस सी कॉमन ले लिया, तो बचा क्या हमारे पास एम सी माइनस वन। तो टोटल जो कंप्रेशन एरिया बचा वो क्या मिला, B N plus M C minus one into A S C. अब इसमें जो, आ, इसमें जो स्ट्रेसेस लगने वाले हैं, इस लेवल पे जो स्ट्रेसेस लगने वाले हैं, मतलब कि कंक्रीट में जो स्ट्रेसेस लगने वाले हैं, ए एस सी पे स्ट्रेसेस जो लग रहे हैं वो M C into sigma C dash होगा, मतलब 1.5 multiplied by M into sigma C dash. ये चीज़ें पता है क्योंकि शुरुआत से मैंने आपको जो बताया वो क्या कि जहाँ पर कंप्रेशन जोन पे जो स्टील लगी हुई है उस स्टील पर जो एरिया अवेलेबल है, हाँ, कंप्रेशन जोन पर जो एरिया अवेलेबल है ए एस सी का, ए एस सी मतलब जहाँ पर स्टील है ए एस सी, उस लेवल पे जो कंक्रीट है उसी कंक्रीट पे लगने वाला जो स्ट्रेस है वो क्या है, सिग्मा सी डैश है। अब सिग्मा सी डैश जिस लेवल पे है उसी लेवल पे जो स्टील लगा हुआ है उस पे लगने वाला स्ट्रेस जो है, अगर हम लोग उसको सिग्मा एस सी से रिप्रेजेंट करें तो मॉड्यूलर रेशियो यानी M C equal to sigma S C upon sigma C dash, मतलब कि sigma S C equal to क्या हो गया, M C into sigma C dash. M C का वैल्यू क्या होता है, 1.5 टाइम्स ऑफ एम। तो उसमें लगने वाले स्ट्रेसेस भी हमें पता चल गए। अब नेक्स्ट वीडियो में आप लोग क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस और क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस और एक्चुअल न्यूट्रल एक्सिस और डिस्टेंस ये सब कुछ सीखेंगे। तो अभी के लिए इतना ठीक है। Thank you students.